मुझे आज अपसोच हो रहा है कि मेरे पैसे पानी में चल गए कईसे चल गए नहीं चल गए कहां से मैंने लिया शॉपिंग की और किसने मुझे थगा तो यह सब जानने के लिए मैं मुझे बहुत गर्द हो रहा है अंदर ही अंदर क्योंकि मैंने जो सोच की लिया था वो सामार वैसे निकला ही नहीं और इतने पैसे भी लग दे तो चली देख लेते हैं माज रखे तो मैंने जो चीज ऑनलाइन शाप से खरी दिया लेकिन एक बात मैं मेंशन करना चाहूं जो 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 अब देख लेते हैं कि मुझे आपसे की पड़िए इस मुझे चाहती हूं तो मैंने पड़िए यूज पूछका मैंने जो बता कि वह इस फोटे के वारे में यहाद से पूछ जोग बताता इक इस टाना था तो चली बहुत से लीग्ट की अशन के भी युखते ल तो आपने देख लिया कितना फुश्वरत दिखता है और मैंने इसके बारे में जब पूछा तो की मेटरियल किया है सर तो उन्होंने मुझे बताया कि यह भेलवेट का है तो मुझे लगा कि इतनी जल्द यहां पर कहां पर मैं स्टिच करा हूँ और इतना अच्छा मतलब जो पीस लग रहा था सलवार पीस जो लग रहा था वो इतना अच्छा है क्यों यहां पर अगर कोई बरबाद कर देगा तो इसी डर से मैंने सोचा कि मैं वही पर पूछ लेती हूँ कि उन लोग के पास स्टिचिंग का कोई फैसलिटी मौजूद है या नहीं तो मैंने पूछा उन लोगों से कि क्या आप वहां से स्टिचिंग करके मुझे भेज सक है तो मैंने पूछा कि कितना फीस है आप लोग का पाबें तो उन्होंने बोला 1000 एक हजार ठीक है मुझे लगा ठीक है चलो जो इतना मेहंगा मैं मेरी जो मेट्रियल है ड्रेस मेट्रियल है वो इतना अच्छा है तो उसको अच्छा से सिल्ला भी बहुत जरूरी है क्योंकि वो अच्छा रखे अच्छा दिखे इसके लिए तो मैंने उनसे पूछा कि ठीक है मुझे कब तक में जागा उन्होंने बोला 6-7 मैक्सिमम लगेगा तो ठीक है मैं इंतजार करती रहे कि मुझे कब मेरा ड्रेस मेट्रियल रिसीब होगा तो वो मुझे रिसीब हो चुका है और उसका वो इस तैक के कुछ पैकेट में रिसीब हुआ है यह चेन लगाया हुआ है यहाँ पैकेट जो भी है जो था वो है पैकेट से मुझे कोई लेना देना है नहीं पैकेट में पहनने वाली और यह पैकेट नहीं पहनने वाली है तो अब जो मुझे मेट्रियल तो आप मैं आपको दिखा दिए उन लोगों का भेल्बेट जो है वो फिस्ता इता है यह देखिए यह है जॉर्जेक पियर जॉर्जेक पोई भेल्बेट टच भी नहीं किया तो इहां पर देखने में खुशुरत है बट्रियल बहुत बुरा है बहुत बढ़ा है यह देखिए फटके क्या हालत हो गए है यह हो गया फटने के बाद यह इतना अच्छा से फिटिंग किया है उन लोगों है एक हजार पैसे एक हजार रुपीया लिया मुझसे वान थाउजन्ट रुपीज भी लिया और इतने अच्छा से सिला कि मैं इसके अंदर पीटी नहीं अपर लोग उस मैंने अपना सारा साइज मेजर्मेंट दे दिया था उन लोगों को उसके बावजूद भी इन लोगों ने इस तरीके से सिला तो कितना गंदा टाइप पसिला है बाकी जो हैंडवर्क है वो सब तो ठीक था क्या एंब्रोडरी ठीक ही है कोई कुछ चीज नह होती है वो कोई । सिलाई का ढंग है जहां तहां से भागा निकल रहा है आपको पता नहीं दिख रहा होगा कि नहीं देख सेंगे कैसे धागा निकल रहा है जहां तहां से मतलब कोई फिनिश नहीं है कुछ नहीं है इसका प्राइस कितना लिया था पता आपको सारे 3,000 बस इसका और उपर से 1,000 extra लिया है मतलब सारे 4,000 का चूना लगाने की कोशिश की गई है पूरी तरीके से तो देखें अब जो मेरे शू अब मुझे इसको थेस्ते दर्जी को देना पड़ेगा वही हुआ है मेरे साथ और अगर आपको यकिन नहीं हो रहा हो कि उन लोगों ने जूट कहा था तो मैं वर्टसप का स्क्रीन शॉट है मैं यहां पर दे देंगी आप लोग देख लेना इहां उसके बाद यह यहां तक ह स्टीच लंगा लगा कपरा इंदर गीश कल दिया गए हो कि स्टीचिंग कास नहीं हिसा अंधर से कहाँ कि अच्छी नहीं है उनास ऺलिट और अच्छी सब्सक्राइघ का सब्हुत कर दो 3000 कि हो गशन Rugण डेकिक्षार विक हूं अच्छी टीचिंग वुयर्ट एक कृचीं यह तो उपर का पार्ट हो गया अब जो नीचे का था वो ब्रॉपट कपरे का जर्सा दिखता है बड़ यह उसी प्रिंट में है इसकी क्वालिटी एक दम घटिया और इसको पहनने गई में अब इसकी बात सुन लीजे इसको पहनने गई तो यहां तक पैर आया उसके बाद न नहीं कर पाये, आपको कोई भी प्राब्लम हो गया होगा, कुछ गल्थी के वज़े से अपने इसको ठीक नहीं किया, लेकिन इसमें भी गलत, पेर यहां तक आया, उसके बाद मेरे पेर घुसा ही नहीं, तो मैंने इसको खोला, तो खोलने के बाद की मुझे इसको सिलाई खोलनी है, तो मैंने सिलाई इसको खोल दिया, खोलने के बाद इसको दर्जी को देऊ, दुबारा सिलाई करने के लिए, तो जब मैंने खोला, तो देखिए, इसके अंदर अच्छे से सिलाई भी, मतलब एक सि इसके बाद जो फारिनल यहां पर होता है ना यहां पर जो लॉक का किया जाता है यह चीज देखिए इसका स्लाई आप देखिए कितना गंदा है देखिए ऐसे चुऊ गे तो आपका सब निकल जाएगा कपड़ा एक खुल के आज जाएगा इतना घटिया तरीके से इसको सीला जाएगा और कपड़ा भी उतना ही घटिया दोस्तों तो और इसका जो असली चीज़े वो है लो का जो स्टोर का नाम है वो है इंडो वेस्टन हैस्टेक इंडो वेस्टन आप टाइप करो इंस्टाग्राम पर पमीच आएगा मनमोहित फैशन मुंबाई महारास्ट्रा तो म मुहित जी ने मुझे अच्छे से चुना लगा है इसके लिए आपको बड़ा बहुत बड़ा शुक्रिया इस नवरात्री के सिजिन में अपने मुझे चुना लगाया याद रखिएगा आपकी तो भगवानी मालुक है तो यह हो गया यहां सभी मैं ठगी गई आप जो चु अब इसको मुझे ठीक करना होगा तेलर से देखे देखे दर्जी मेस्टर के सामने बैट कि मुझे ठीक करना होगा क्योंकि पता नहीं इसके बाद इसके साथ क्या हो जाए तो इसलिए मैं रिक्स नहीं लेने वाली हूं और मैं इसको लेकर कुछ जाने वाली हूं और इसको तो यह पहने के बाद बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन आप अगर अगर आप खुद कंफोटबल फिल नहीं करने वालों इसको पहने के बाद आपको दूर से देखके लगेगा कि वाव क्या पहन लिया है तो यह इसका लूप बहुत अच्छा है लेकिन अच्छेल घटिया है इसकी सलाई जो है इसकी स्टिचिंग जो है भो भी घटिया है मतलब प्रोडेक्ट के हिसाब से अगर लुप को छोड़के बाकि जो भी चीज़ और घटिया है और मुझे दोका दो इस्टर्ग्राम स्टोर से तो दूबारा कुछ भी खरीदने से पहले यह वीडियो जरू देख लेना इस लिए नूगों को फोन किया था दोस्तों कि आपने सारवातिने साहित हैं ले ले ले, क्या को बापस कर सकती है उननो hara मैं नहीं भापस कर सकते हैं, कि मैंने चीशिंग कर लिया है, और शायद भापस करने कार बुछ भी नहीं होगा उन लोग के पास मैंने बोला कि मेरे जो पैसे क्या करने एक हजार रुपर आपने ले लिया था, तो आप मुझे दुबारा जाके प्सती लाना पड़ेगा यहां पर दर्जी के पास ले जाना पड़ेगा और वो मेरा इसको ठीक करेंगे, इसके बाद में इसको पहन पाऊगे यह था मेरा experience इस्टाग्राम स्टोर से खरीने का मैं इस्टाग्राम स्टोर से खरीने का, मैं यह बिल्कुल नहीं बोली हूँ कि सारे इस्टाग्राम स्टोर ऐसे है, पर कपड़ा मैंने पहली बार यहां से खरीदा है मेरा experience बहुत बुरा रहा, तो आप लोगों की मर्ज़ी आप लोग जब क्या करना चाहते हूँ यह आप लोग इसका लिंक भी description box पर डाल दूँगी अगर आप चाहते हो चेक करना तो कर सकते हूँ और यह screenshot रहा इसके दुकान का जो मैंने देखा था वो screenshot रहा आप देख सकते हो और चलती हूँ और मैं इसको सिलाने के बाद इस वीडियो में edit कर दूँगी कि यह पहने के बाद क्यासा लग रहा है तो देख लेना आप आए टुका रहा है जाँ जाए रहा है यह एना आप ए करना आप ए झाल झाल